आज के समय में हम कुछ बदलाव देखते हैं जिनके कारण अनेक शारीरिक समस्याएं बढ़ रही हैं। जो समस्याएं बढ़ रही हैं उनमें से प्रमुख समस्या है पाचन की समस्या। पाचन तंत्र व्यक्ति का बहुत अधिक प्रभावित हो रहा है। इस पाचन तंत्र को ठीक करने के लिए हमें योगिक अभ्यासों को भी समझना पड़ेगा, योगिक क्रियाओं को समझना पड़ेगा और कुछ नियमों को समझना पड़ेगा। सबसे पहले हम समझते हैं कि क्या वो एक क्रिया है जिसमें आपको तेल का प्रयोग करना है एक विशेष स्थान पर और उससे क्या लाभ प्राप्त होंगे। आप समझें कि हमारे शरीर में अनेक जो नस नाड़ियाँ हैं उन पर जब हम विशेष तरीके से दबाव डालते हैं तो उसका प्रभाव शरीर के अलग-अलग अंगों पर पड़ता है। हमने पहले भी इसके विषय में संकेत किया है और आपको ये चीज़ें स्पष्ट भी हो गई होंगी। अब आप समझें कि हम अपने पाचन तंत्र को प्रभावित कर सकते हैं अपनी पिंडलियों के माध्यम से। हमने बचपन में अनेक ऐसा देखा है ग्रामीण क्षेत्रों में कि अनेक व्यक्तियों को इस प्रकार की समझ हुआ करती थी कि वो पिंडलियों पर विशेष प्रकार का दबाव बना करके पाचन तंत्र को ठीक कर दिया करते थे, नाभि को ठीक कर दिया करते थे, क्योंकि जो पेट से संबंधित नस नाड़ियाँ हैं वो आपकी पिंडलियों में स्थित होती हैं। जब आपकी पिंडलियाँ, आपकी काफ मसल्स बहुत ज़्यादा टाइट होने लगती हैं, बहुत ज़्यादा कठोर होने लगती हैं, तो समझें कि उस व्यक्तियों को दो प्रकार की समस्याओं का सामना करना पड़ेगा। पहली है पाचन की समस्या और दूसरी है मानसिक समस्याएं। और अगर आप इस स्थिति को ठीक रखते हैं, यानी कि आपकी पिंडलियाँ नर्म रहती हैं, कठोर नहीं होती हैं, तो आप समझें कि पाचन भी अच्छा रहेगा, दुरुस्त रहेगा। तो अगर आपको अपने पाचन को ठीक करना है तो इस क्रिया को एकाग्रतापूर्वक समझें। इसके लिए आपको इस प्रकार से तेल ले लेना है। इसमें कोई ऐसी बाध्यता नहीं है कि यही तेल प्रयोग करना है, क्योंकि ये केवल स्नेहन के लिए, जिससे कि सही तरीके का दबाव पिंडलियों पर बनाया जा सके, उसके लिए हम तेल प्रयोग कर रहे हैं। तो आप तिल का तेल प्रयोग कर सकते हैं, सरसों का तेल प्रयोग कर सकते हैं या अन्य कोई तेल भी प्रयोग कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पर तेल लिया है। तो आपको करना ये है, इस प्रकार से आपको तेल ले लेना है। अपने हाथ पर इस प्रकार से तेल आपको लेना है और इसको पहले अपनी पिंडलियों पर ठीक प्रकार से इस तरीके से लगाना है। इस तरीके से तेल लगाने के बाद आपको जो दबाव बनाना है वो हल्का दबाव नहीं बनाना है। ऐसे नहीं कि बहुत हल्के हल्के हाथ से आप कर रहे हैं, उससे लाभ नहीं होंगे, क्योंकि यहाँ पर मांसपेशियाँ हैं, यहाँ पर मांस है, तो वो जो दबाव पड़ना चाहिए वो तब पड़ेगा जब आप थोड़ा कठोरता से थोड़ा सा ज़्यादा यहाँ पर दबाव डालते हैं। तो इस प्रकार से आपने ये तेल यहाँ पर ठीक प्रकार से लगा लिया। उसके बाद आपको अपने हाथों की उंगलियों के अग्रभाग से ऊपर से नीचे की तरफ दबाव बनाना है, यानी कि यहाँ से आपने पकड़ा और इस तरीके से आपको नीचे की तरफ लेकर के आना है। फिर से ऊपर से ही शुरू करना है और फिर से नीचे की तरफ लेकर के आना है। फिर से ऊपर से ही शुरू करना है और नीचे की तरफ लेकर के आना है। ये जो आप इस तरीके का अभ्यास करेंगे, इससे जो नाड़ियां हैं वो भी दबेंगी, साथ ही साथ ब्लड का सर्कुलेशन बढ़ता है। जहां पर भी आप मसाज करते हैं, अभ्यंग करते हैं, वहां पर ब्लड का सर्कुलेशन बढ़ता है और इन नाड़ियों में जब ब्लड का सर्कुलेशन बढ़ेगा तो उससे सीधा प्रभाव आपके पाचन पर पड़ेगा और मानसिक स्थितियों पर पड़ेगा। आपने देखा भी होगा, जब आप थक जाते हैं तो आपकी पिंडलियों में एक दर्द होना शुरू हो जाता है और जब आप पिंडलियों पर कोई मसाज करते हैं या दबा दे इन्हें कोई, तो उससे आपको मानसिक विश्रांति होती है, जैसे आपकी थकान दूर हो गई हो। इसी प्रकार से समझें कि इसका प्रभाव आपकी मन पर, मस्तिष्क पर, चिंता तनाव की स्थिति है उस पर भी पड़ेगा, साथ ही साथ जो हमने पाचन की स्थिति कही उस पर पड़ेगा। तो जैसे हम कर रहे हैं इसको आप ठीक प्रकार से समझ लें। इस प्रकार से हाथों को रखना है, यहाँ से इस तरीके से पकड़ना है और नीचे की तरफ दबाव के साथ इस तरीके से आपको लेकर के जाना है। ये इसकी पहली विधि हुई। दूसरी विधि में तेल का प्रयोग नहीं करना है, अभी तो तेल लगा हुआ है, कोई समस्या नहीं, लेकिन आपको इस तरीके से हाथों को रखना है और अपनी पिंडली के बीच में आपको दबाव बनाना है इस तरीके से। यहाँ दबाव बनाया, थोड़ी देर तक रखा, छोड़ दिया। उसके बाद नीचे दबाव बनाया, थोड़ी देर तक रखा, उसके बाद छोड़ दिया। फिर नीचे दबाव बनाया, रखा, छोड़ दिया। फिर नीचे, इस प्रकार से करते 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 नीचे की तरफ जाना है, फिर ऊपर से शुरू करना है और फिर इसी तरीके से दबाते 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 हुए नीचे की तरफ जाना है। आप समझें, अगर आपने एक दो महीने तक ये अभ्यास किया तो जो आपकी पिंडलियां हैं वो सख्त नहीं होंगी, नर्म हो जाएंगी। आपको अनेक प्रकार के योगिक अभ्यास करने में भी सुविधा होगी और जो आपकी गैस की समस्या है, ब्लोटिंग की समस्या है, बदहजमी की समस्या है, उसमें आपको अच्छे लाभ प्राप्त होंगे, मानसिक लाभ हमने कहे। साथ ही साथ इसके साथ आप नाभि पूरण का भी प्रयोग करें, यानी कि नाभि में तेल लगाने का जो अभ्यास हमने आपको पहले साझा किया है, डिस्क्रिप्शन में हम वो वीडियो साझा करवा देंगे, वो अभ्यास भी आप साथ में करते हैं। इन दोनों अभ्यासों से आपको बहुत अच्छे लाभ प्राप्त होंगे। इसके साथ साथ आपको कुछ नियमों का भी ध्यान देना होगा। इनमें से तीन नियम प्रमुख हैं। यहाँ पर पहला नियम जो हमारा है, इसको बहुत ही ज़रूरी समझें। इससे क्या समस्या होती है, मंदाग्नि की समस्या होती है। पेट की जो अग्नि है वो बुझ जाती है। ये है बिना भूख के भोजन करना। अगर आपको भूख नहीं है और आपने भोजन कर लिया तो समझे आपने कि एक अग्नि आपके पेट में थी और उसके ऊपर आपने पानी डाल दिया।
उसके बाद जो भी आप भोजन करेंगे, भले ही वो अच्छा भोजन हो, पथ्य भोजन हो, लेकिन वो भी आपको फ़ायदा नहीं करेगा, उल्टा नुकसान करेगा। तो हमेशा ये नियम बना लें कि मैं जब भी भोजन ग्रहण करूंगा, जब मुझे भूख लगी होनी चाहिए। अगर भूख नहीं है तो मैं बिल्कुल एक टुकड़ा भी भोजन का मेरे शरीर में नहीं जाना चाहिए। ये नियम आप बना लेते हैं तो भोजन की जो सड़न है पेट में जो होनी शुरू हो जाती है वो बहुत हद तक कम हो जाएगी। अगर पूरी तरह से पेट को साफ करना है तो उसके लिए हमने विरेचन और शंख प्रक्षालन का मार्गदर्शन किया है, उसके लिंक भी हम डिस्क्रिप्शन में साझा करवा देंगे। लेकिन आप ध्यान रखें कि बिना भूख के आपको भोजन ग्रहण नहीं करना है। दूसरे स्थान पर ध्यान रखें कि कभी भी आपको बाहर की तली हुई चीज़ें नहीं खानी है, क्योंकि जब बाहर का जो आप खाना खाते हैं, समझे आपके जिस तेल में उसको बार-बार फ्राई किया जाता है वो बिल्कुल ठीक नहीं होता। तेल के जो पोषक तत्व होते हैं उसे एक बार गर्म किया, एक बार उसे प्रयोग किया, ठीक है, लेकिन वो ठंडा हो गया फिर से उसको गर्म किया, वो ठंडा हो गया फिर से उसको गर्म किया, ये जो बार-बार तेल खोलता है, बार-बार तेल गर्म होता है, तो जितने इसके पोषक तत्व होते हैं वो सारे समाप्त हो जाते हैं और इसमें एक पॉइजन, एक जहर पैदा होना शुरू हो जाता है। वो विष आपके शरीर में जाता है तो रिसर्च ये कहती है कि वो आपके डीएनए तक को प्रभावित करता है, यानी कि उसका प्रभाव बहुत अधिक गहरा होता है आपके शरीर पर और वो अनेक बीमारियों को पैदा करता है, जिसमें से कैंसर जैसी बीमारियां प्रमुख रूप से आप समझें। तो जो आप बाहर की चीज़ें खाते हैं उनमें आप ध्यान रखें कि कोई इस बात की परवाह नहीं करेगा कि तेल का प्रयोग कैसे करना है, एक बार गर्म करना है, दो बार, उसे वो बार-बार ही प्रयोग करेंगे। और ये जो आप ऐसे तली हुई चीज़ें खाते हैं ये बिल्कुल ठीक नहीं है। अगर आपका कुछ ऐसा तला हुआ खाने का मन है तो कभी-कभार आप अपने घर पर बना करके अगर खाते हैं उसमें कोई समस्या नहीं है, लेकिन बाहर की तली हुई चीज़ें, फास्ट फूड, जंक फूड आपको बंद कर देने हैं, ये आपका एक पक्का नियम होना चाहिए। दूसरी बात ये हुई। तीसरे स्थान पर आपको छोटी सी बात को समझना है कि आपको ध्यान रखना है कि पानी ज़्यादा पीना है दिन भर में, और फाइबर जितना ज़्यादा आप ले सकें उतना अच्छा है। फाइबर आपको प्रमुख रूप से फलों से मिलेगा, तो फलों का प्रयोग आप ज़्यादा मात्रा में करें। साथ ही साथ जितना पानी आप अधिक पी सकते हैं बहुत ज़रूरी है, तो पानी ज़्यादा पिएं, फलों का प्रयोग ज़्यादा करें, हरी सब्जियों का प्रयोग करें, बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए। तो इन चीज़ों का तीन जो ये हमारे बिंदु हैं इनका ध्यान आपको हमेशा रखना है। बहुत सारे नियम नहीं बताए हैं, लेकिन तीन नियम ही परम कल्याणकारी हो जाएंगे। और जो अंतिम अभ्यास है हमारा, आप इसको खाने के बाद भी कर सकते हैं और भोजन करने से पहले या जब भी आप अपना अभ्यास कर सकते हैं कर सकते हैं। इस अभ्यास में आप प्राणायाम का अभ्यास कर रहे हैं, मुद्राओं का अभ्यास कर रहे हैं, कर सकते हैं। इसको आप पढ़ते हुए भी प्रयोग कर सकते हैं, दिन में भी प्रयोग कर सकते हैं। वो है वज्रासन का अभ्यास। तो वज्रासन क्या करता है, जैसे कि हमने अभी आपको बताया कि जो आपकी पिंडलियां हैं, यहाँ पर जो नस नाड़ियाँ होती हैं वो प्रभावित होती हैं। इस आसन में भी यहाँ पर विशेष प्रभाव पड़ेगा और जो आपकी पिंडलियां हैं नर्म होनी शुरू हो जाएंगी और ये नाड़ियां निरंतर दबेंगी। उसके बाद आप जब आसन से बाहर आएंगे तो यहाँ पर ब्लड का सर्कुलेशन तेजी से बढ़ेगा और उससे पाचन में आपको लाभ होंगे। दूसरी बात आप ये समझ लें कि वज्रासन का जब आप अभ्यास करते हैं तो आपकी लोअर बॉडी में ब्लड का सर्कुलेशन कम हो जाता है। आप खाना खाने के बाद अगर अभ्यास कर रहे हैं तो लाभ ये होगा कि लोअर बॉडी में ब्लड का सर्कुलेशन कम होगा और आपके डाइजेस्टिव सिस्टम की तरफ ब्लड का सर्कुलेशन बढ़ेगा और जहां पर ब्लड का सर्कुलेशन बढ़ता है उस अंग की क्रिया क्षमता बहुत बढ़ जाती है, तो पाचन आपका अच्छे से कार्य करेगा। जो भोजन आपका बहुत लंबे समय में उसका पाचन होना था, वज्रासन में आप भोजन करने के बाद 10-15 मिनट बैठते हैं, वो जल्दी भोजन हजम होगा और आपको विकार भी नहीं होंगे पाचन से संबंधित। तो बस सरल सा ये अभ्यास है। अपने दोनों घुटनों को इसमें आपको मिला करके रखना है। आपके पैर के अंगूठे पीछे स्पर्श रहेंगे, इस बात का ध्यान रखें। और आप एक बार देख भी लें कि इस तरीके की स्थिति में आए, हमने अपनी एड़ियों को बाहर की तरफ खोल दिया और पैर के अंगूठों को मिला लिया और एड़ियों के बीच में दोनों पैरों की एड़ियां अब इस तरीके से खुली हुई हैं और उनके बीच में हम यहाँ पर बैठ जाते हैं और अपने दोनों पैरों को पास-पास रखते हैं, मिला करके रखते हैं इस स्थिति में, और हम कमर को सीधा रखते हैं। इस अभ्यास में कमर सीधा करना बहुत सरल रहेगा आपके लिए। तो अपने हाथों को आपने इस प्रकार से या तो इस प्रकार जंघाओं के ऊपर रखना है या फिर आप एक मुद्रा का प्रयोग कर सकते हैं जो है आदि मुद्रा। इसके लिए आपको अपनी कनिष्ठा यानी कि सबसे छोटे वाली जो आपकी उंगली है उसके मूल में अपने अंगूठे को इस तरीके से ले जा करके लगाना है और ऊपर से इस प्रकार से मुष्टिका बना लेनी है दोनों हाथों से, और ऐसे इस तरीके का ये हाथों की स्थिति बनेगी मुद्रा में। और इसको इस तरीके से आपको अपने घुटनों पर रखना है, सामने देखना है और गहरे सांस लेते रहें। इस प्रकार से अगर आप ये अभ्यास करते हैं, खाना खाने के बाद 10 मिनट 15 मिनट का अभ्यास, और अगर 10 मिनट 15 मिनट नहीं हो पाता है शुरुआत में तो 5 मिनट किया, फिर थोड़ा रुके, फिर 5 मिनट किया, फिर थोड़ा रुके, फिर 5 मिनट कर लिया, तो 10-15 मिनट का अभ्यास आप रुक रुक कर भी अपना पूरा कर सकते हैं और धीरे धीरे आपको अभ्यास हो जाएगा तो आपका जो अभ्यास है सरलता से होने लगेगा। तो बस इतनी सी जो हमने ये आपको बात बताई है, इसमें आपको नाभि पूरण की वीडियो आप अवश्य देख लें। तो नाभि में तेल लगाना, पैरों की पिंडलियों में आपको दो विधि हमने बताई है, तेल से नीचे की तरफ और मध्य में दबाव बनाते हुए नीचे की ओर आना, और जो तीन नियम है और ये अभ्यास है, ये आप करेंगे तो आपको बहुत अच्छे लाभ प्राप्त होंगे और किसी भी आयु वर्ग का व्यक्ति इन्हें कर सकता है, चाहे वृद्ध है, चाहे वो दूसरे योग अभ्यास करने में सक्षम नहीं अपने आप को अगर अनुभव कर रहा है, कोई बीमारी है जिसकी वजह से दूसरे अभ्यास नहीं कर सकता है, तो ये तो कर ही सकता है वो। तो आज के लिए आपके लिए यही मार्गदर्शन था जो कि आपको ठीक प्रकार से समझ में आ गया होगा। इन योगिक अभ्यासों को, क्रियाओं को, तरीकों को अपने आप को स्वस्थ रखने के आप अपने जीवन में प्रयोग ज़रूर करें, जिससे कि आपको दवाइयों से, बीमारियों से और जो हॉस्पिटल्स के चक्कर हैं वो ना लगाने पड़े। आप हमेशा स्वस्थ रहें, अपने रूट्स से आप जुड़ें, अपनी संस्कृति से जुड़ें, यही हमारी इच्छा है और यही हमारा प्रयास है। आज के लिए आपके लिए यही मार्गदर्शन था। भविष्य में अन्य महत्वपूर्ण विषयों पर मार्गदर्शन होता रहेगा। सभी के लिए प्रार्थनाएं, सभी के लिए मंगल कामना। आज के लिए इतना ही। ओम नमः शिवाय।